Best for Home Science.
Hello friends, मैं रीना स्वागत करती हूँ आपका आपके अपने YouTube channel to the point में। दोस्तों, आज मैं आपके लिए लाई हूँ क्लास क्लास बारह का गृह विज्ञान Home science. इसमें आज हम लोग देखेंगे फर्स्ट अध्याय जो कि है आपका आहार में दूध का पौष्टिक महत्व। ठीक, तो ये पॉइंट आज हम लोग देखेंगे आहार में पौष्टिक महत्व। देखिए दोस्तों, इस समय लॉकडाउन की वजह से स्कूल नहीं चल पा रहा है, तो बच्चों का कोर्स पीछे ना हो, इसलिए मैं आज आपके लिए इंटर का Home science लेके आई हूँ, जो ही बहुत ही इम्पोर्टेंस है और काफ़ी बच्चे ऐसे भी हैं जो हमसे पढ़ना भी चाह रहे हैं, तो मैं उन्हीं के लिए ये वीडियो लाई हूँ। तो चलिए देखते हैं आज हम लोग अपने टॉपिक में आहार में दूध का पौष्टिक महत्व। ठीक, देखिए एक जो अगर देखा जाए जो था इस पे जैसे कि कुछ वैज्ञानिक थे, हॉकफिंग थे, आपके मेंडल थे, ठीक, आपके आसबोन थे, ये अमेरिका के रहने वाले थे। ये बहुत ही दिनों से इस पे परीक्षण भी चल रहा है और कुछ निष्कर्ष भी निकला है। निष्कर्ष है कि दूध का शारीरिक विकास जो होता है, शारीरिक पोषण में विशेष महत्व रखता है और दूध में जो उपलब्ध प्रोटीन होती है ये हमारे शरीर में शरीर की वृद्धि बहुत ही तेज़ी से करता है। ठीक, तो एक प्रसिद्ध विद्वान ने लिखा है कि संसार में इसमें एक प्रसिद्ध विद्वान ने लिखा है कि संसार में दूध एक संपूर्ण भोज्य तत्व है। Milk is a perfect food in the world, यानी कि वो भोज्य पदार्थ जिसमें, ठीक, मतलब वो भोज्य पदार्थ जिसमें भोजन के समस्त अवयव, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, वसा, लवण, विटामिन तथा जल विद्यमान हो, पूर्ण भोजन कहलाता है। क्या कहलाता है? पूर्ण भोजन कहलाता है। ठीक, यानी कि वो भोज्य पदार्थ, वो भोज्य पदार्थ जिसमें सभी भोजन के सभी अवयव, यानी कि भोजन के प्रमुख पोषक तत्व कितने होते हैं? छः होते हैं। देखिए, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, वसा, लवण, विटामिन और जल। ठीक, तो जिसमें ये सभी तत्व विद्यमान होते हैं वो एक क्या होता है? एक संपूर्ण भोजन होता है, संपूर्ण भोजन कहलाता है। ठीक, उसी प्रकार दूध में वह सभी गुण हैं जो कि जो उसे पूर्ण भोज्य पदार्थ कह सकते हैं। यानी कि दूध में, दूध में क्या है? दूध में वह सभी गुण हैं जो कि इसे पूर्ण भोज्य पदार्थ हम कह सकते हैं। यानी इसमें प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, वसा, लवण, विटामिन, जल सारे पोषक तत्व आपके पाए जाते हैं। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं।
आगे आपका है कि देखिए इसे हम व्यक्ति जो है, व्यक्ति पूर्ण रूप से स्वस्थ रहकर अपना कार्य कर सके, इसके लिए उसे पर्याप्त शक्ति वाले भोजन की आवश्यकता होती है। इससे उसका विकास उचित रूप से हो सके। यदि उसे पूर्ण, यदि उसे पूर्ण भोजन की प्राप्ति नहीं होगी, ठीक, तो उत्तरोत्तर दुबला व क्षीण हो जाएगा और उसी की कार्य क्षमता कम हो जाएगी। ठीक, अगर कोई भी व्यक्ति है, कोई भी व्यक्ति है तो उसका अगर आपको उचित विकास करना है, ठीक, उसमें पर्याप्त शक्ति चाहिए, तो उसके लिए सबसे ज़रूरी क्या होता है कि उसे एक संपूर्ण आहार दिया जाए या संपूर्ण भोजन कराया जाए जिससे उसकी विकास हो सके। ठीक, भोजन में भोजन की प्राप्ति नहीं होगी तो वो क्या होगा, वो दुबला हो जाएगा, उसका मतलब उसकी वो धीरे धीरे उसकी कार्य क्षमता क्षीण हो जाएगी, कम हो जाएगी। और क्या कहते हैं, शिशु अगर शिशु को प्रारंभ में क्या है, शिशु को प्रारंभ में अगर पूर्ण रूप से दूध पर निर्भर रखा जाता है, अतः निसंदेह दूध एक आदर्श और पूर्ण भोजन कहलाता है। ठीक, ये एक बहुत अच्छा उदाहरण है आप लोगों को समझने के लिए। जैसे कि आप लोगों ने देखा है कि छः माह तक के बच्चों को क्या सिर्फ और सिर्फ दूध दिया जाता है, माँ का दूध, ठीक, और वो दूध ही निसंदेह रूप से उसके लिए एक पूर्ण भोजन होता है, ठीक, जिससे उसका जो है ग्रोथ, उसका विकास उचित रूप से, चाहे वो मानसिक, शारीरिक या संवेगात्मक, हर एक वो विकास क्या करता है, पूर्ण रूप से करता है। तो इस तथ्य को भी हम ध्यान में रह कर कह सकते हैं, निसंदेह रूप से कह सकते हैं कि हमारा दूध जो है एक पूर्ण भोजन कहा जा सकता है। ठीक है, ठीक, देखिए आगे बढ़ते हैं। वो देखिए, भोजन में दूध का एक विशिष्ट महत्व निम्नलिखित कारणों से जाना जा सकता है। अगर हम भोजन में दूध का महत्व जानते हैं तो कुछ पॉइंटों को चलिए हम लोग देख लेते हैं। जैसे कि दूध में भोजन के लिए अवयवों की मात्रा, यानी कि हमारे भोजन में जो है, सॉरी दूध में जो है भोजन के जितने पोषक तत्व, कितने भी अवयव होते हैं आपके, प्रोटीन हो गए, कार्बोहाइड्रेट, विटामिन, खनिज लवण, जल, ठीक, तो वसा, ये सारे तत्व आपके भोजन में पाए जाते हैं। इसकी उचित उचित मात्रा इसमें विद्यमान होती है, इसलिए भी ये एक पूर्ण भोजन कहलाएगा। दूसरी पॉइंट आपकी है दूध के गुण, ठीक, उसकी गुण को भी अगर हम ध्यान से देखते हैं तब भी ये क्या है, एक संपूर्ण भोजन होगा। ठीक उसी प्रकार तीसरी पॉइंट हम लोग देखेंगे, दूध एक संतुलित आहार है, तो उसमें अगर भोजन के सभी आवश्यक मात्रा में उसमें विद्यमान है तो वो एक संतुलित आहार होगा। ठीक, अब आता है दूध का प्रचुरीकरण। इसमें देखिए दूध का हम लोग प्रचुरीकरण भी करते हैं, दूध के विभिन्न रूप को भी हम लोग बनाते हैं, ठीक, वही उसका प्रचुरीकरण, उसके उबालना, इसका एक गुण होता है। ठीक, अगला पॉइंट है, फाइव पॉइंट है आपके दूध के विभिन्न रूप। दूध के विभिन्न रूप जैसे कि हम लोग खोया बना लेते हैं, मिठाई बना लेते हैं, मलाई निकाल लेते हैं, ठीक है, उसके पाउडर भी आते हैं, तो ये सारे दूध के विभिन्न रूप होते हैं। दूध की स्वच्छता, देखिए दूध एक स्वच्छ भोजन होता है, इसके उबालने के बाद ये एकदम पूर्ण रूप से स्वच्छ होता है, निसंदेह रूप से, तो इसको इसकी विशेषता से भी हम लोग इसके महत्व को जान सकते हैं। इसका महत्व निम्न कारणों से भी हो सकता है। आगे देखते हैं दूध में विभिन्न पोषक तत्वों की मात्रा, ठीक। तो दूध में देखिए, दूध जो है माता के अतिरिक्त गाय, भैंस, बकरी आदि से भी प्राप्त होता है। सभी पशुओं के दूध में दूध में एक समानता रहती है, परंतु सभी के दूध का संगठन का संगठन एक जैसा नहीं हो सकता। बिल्कुल सही है, क्योंकि सभी के खान पान अलग होते हैं, सबका भोजन अलग होता है, ठीक। तो सबके दूध में भी अंतर होती हैं। देखिए, पशु की दूध, पशु पशु की दूध व उसकी भोजन से दूध के संगठन में अंतर उत्पन्न हो जाता है, ठीक। जो पशुओं के दूध होते हैं तो उसके भोजन के अनुसार उसके भोजन में उसके दूध के जो संगठन होता है उसमें अंतर उत्पन्न होता है। समानता औसत दूध में विभिन्न तत्वों की मात्रा निम्न होती है। चलिए इसको देख लेते हैं हम लोग इस तालिका के अनुसार। जैसे कि यहाँ पे तालिका में दिया गया है, आप लोग देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे दिया गया है माँ का दूध। देखिए, माँ के दूध में ये 100 ग्राम में दिया गया है और इसे जल कितने ग्राम में पाया जाएगा, प्रोटीन कितना, 100 ग्राम में कितने जल होगा, कितना प्रोटीन, कितना कार्बोहाइड्रेट, ये मात्रा दी गई है। तो इसको ध्यान से देख लीजिए। देखिए, स्त्री का दूध जो है इसमें 86.3 ग्राम जल पाया जाता है और प्रोटीन 3.1 ग्राम पाया जाता है। वहीं पे आपका कार्बोहाइड्रेट जो है 6.6 ग्राम होता है और वसा की मात्रा आपका कितना होता है, वसा की मात्रा 3.9 होता है और खनिज लवण की मात्रा आपका 0.1 होता है। और उसी प्रकार आपका देखिए कैल्शियम वहाँ पे नहीं आ पाया था, कै, सॉरी कैलोरी ऊर्जा कितनी मिलती है आपको, ऊर्जा आपको 55 ग्राम माँ के दूध 100 ग्राम दूध से प्राप्त होता है। तो ये एक इसकी आंकड़ा दी गई है। ठीक उसी प्रकार अगर हम गाय के दूध का आकलन करते हैं तो गाय के दूध में 100 ग्राम दूध में आपको यानी कि इसमें जल की मात्रा दूध में अधिक होती है, 87.6 ग्राम क्या होता है हमको जल प्राप्त हो जाता है। वहीं पे 3.3 ग्राम हमें प्रोटीन प्राप्त हो जाता है। कार्बोहाइड्रेट जो है 4.8 ग्राम प्राप्त होता है और वसा देखा जाए तो 3.6 ग्राम हमें वसा प्राप्त होता है गाय के दूध से। और वहीं पे अगर हम खनिज लवण देखते हैं तो one point sorry zero point seven gram हमें खनिज लवण प्राप्त होता है और कैलोरी सेवन पॉइंट कैलोरी जो है सेवन पॉइंट सिक्स ग्राम हमें प्राप्त हो जाता है गाय के दूध से, 100 ग्राम दूध लेने से। ठीक, भैंस का दूध वहीं पे अगर हम लोग देखते हैं तो भैंस के दूध वो eight point one gram eight sorry eighty one दशमलव वन पॉइंट आपका क्या हो जाएगा, इसमें जल हो जाएगा, जल प्राप्त होता है भैंस के दूध से और फोर दशमलव थ्री पॉइंट आपका प्रोटीन प्राप्त होगा। और अगर कार्बोहाइड्रेट की बात करते हैं, यानी कि इससे हमें कार्बोहाइड्रेट 5.0 ग्राम प्राप्त होगा। वसा वहीं पे यहाँ पे सबसे ज़्यादा इसमें होगा एट्टी एट एट दशमलव एट ग्राम होगा और ज़ीरो दशमलव एट ग्राम आपको खनिज लवण प्राप्त होगा। कैलोरी आपको यहाँ पे कार्बोहाइड्रेट की मात्रा अधिक है तो वसा की मात्रा अधिक है तो ऊर्जा भी आपको ये अधिक ही देगा। 117 ग्राम किलो कैलोरी आपको ऊर्जा प्राप्त होगी भैंस के दूध से। ठीक, उसी प्रकार अगर हम लोग बकरी का दूध देख लेते हैं तो 85.1 ग्राम आपको जल प्राप्त हो जाएगा और प्रोटीन जो है थ्री दशमलव सेवन जो है थ्री दशमलव सेवन ग्राम आपको प्रोटीन प्राप्त होगा बकरी के दूध से। कार्बोहाइड्रेट फोर दशमलव सेवन और वसा जो है फाइव दशमलव एट और खनिज लवण की मात्रा जो हमें प्राप्त होगी बकरी के दूध से वो होगा आपका ज़ीरो पॉइंट एट ग्राम, ठीक। और कैलोरी आपको प्राप्त होगी यहाँ पे फोर्टी एट ग्राम कैलोरी आपको प्राप्त होगी प्रति सौ ग्राम दूध से। तो हमें उम्मीद है आपको ये इतने समझ में आ गया होगा। इतना होता है आपका। यहाँ पे आपने देख लिया सबकी मात्रा अलग-अलग होती है सब में, क्योंकि सबका खान पान अलग होता है सभी लोगों का, ठीक। तो इस उसी हिसाब से इसका दूध होता है। देखिए दूध में प्रोटीन जो होती है ये प्राप्त मात्रा में, पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध होती है। अगर हम 100 ग्राम दूध लेते हैं तो हमें एक समान मात्रा जो दी जाती है, तो अगर हम एक 100 ग्राम दूध ले रहे हैं, क्या है, अगर हम क्या कर रहे हैं 100 ग्राम दूध ले रहे हैं, ग्राम दूध ले रहे हैं, तो हमको जो है अगर प्रोटीन समान रूप से देखा जाए तो 3.5 ग्राम हमको प्रोटीन प्राप्त होगी, ठीक। ये अच्छी मात्रा में, ये सुपाच्य भी होता है, हन अन्य प्रोटीन की अपेक्षा ये सुपाच्य होती है, ठीक। प्रोटीन की दृष्टि से दूध एक महत्वपूर्ण भोजन भी है, इसमें जैसे कि शिशु हो या रोगी सबके लिए सरलता से पचाया जा सकता है दूध की प्रोटीन को, ठीक है। अगर उसी प्रकार इसको देख लिया जाए ऊर्जा उत्पादक, तो दूध हमें अधिक ऊर्जा देता है। आप लोगों ने देख लिया, ये कैलोरी अब की मात्रा के सामने दी ही गई है कि दूध से हमें कितने किलो कैलोरी प्राप्त हो रहे हैं, ठीक है। तो ये आप लोगों ने देख ही लिया है। तो इसके दूध भी ये है, अगर हम लोग गाय क्या, गाय की जो दूध है, गाय का दूध जो है इसको हम लोग एक लीटर लेते हैं, कितना, एक लीटर लेते हैं, तो इससे हमें अगर एक लीटर लेते हैं, ठीक, तो इससे हमें कितना किलो कैलोरी प्राप्त होगी, एक लीटर दूध से हमको कितना छः सौ कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है, ठीक, जो कि अगर एक मांसाहारी व्यक्ति है वो एक अंडा खा रहा है, ठीक, एक अंडा खा रहा है और एक शाकाहारी व्यक्ति एक प्याला दूध यानी एक कप दूध पी रहा है, तो उसकी वो जो छोटी छोटे बच्चों जो होते हैं उसकी एक लीटर दूध मिल जाए तो वो समझ जाइए कि क्या होगा, ले रहे हैं तो क्या होगा कि हमारी उस आवश्यकता को वो पूरा कर देता है, ठीक है। ठीक, ये कैलोरी की बात होगी। उसी प्रकार अगर हम और एक पॉइंट देख लेते हैं कि दूध एक कार्य और भी करता है, अगर ये शरीर निर्माण में, तो शरीर निर्माण के लिए भी ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। जैसा आप, मैंने आपको समझाया कि शिशुओं को छः माह तक सिर्फ और सिर्फ दूध दिया जाता है, तो उस समय वो दूध पर ही श्रेय होते हैं, आश्रित होते हैं और उनका उससे पूर्ण विकास हो जाता है, चाहे वो शारीरिक मानसिक जो भी होता है, ठीक है। खनिज लवण में देखिए यहाँ पे एक लोहा जो है हमको खनिज लवण में अगर हम देखा जाए, आयरन बोला जाए, तो हमको ये दूध से बहुत कम मात्रा में प्राप्त होती है, ठीक है। फास्फोरस, कैल्शियम ये सब उत्तम रूप से ही इसमें से प्राप्त हो जाते हैं। ये दांतों और मांसपेशियों के लिए उपयोगी होते हैं, ये आप लोग को पता भी है, ठीक है। खनिज लवण में अगर हम लोग देखते हैं कैल्शियम देख लेते हैं, कैल्शियम आपका जो है, कैल्शियम कितना प्राप्त होता है? कैल्शियम आपका दूध से एक लीटर दूध से कितना, एक लीटर दूध से जो है कैल्शियम आपको प्राप्त होता है one point one six two gram, ठीक है। इतना कैल्शियम आपको एक लीटर दूध से प्राप्त होता है। वहीं पे अगर हम बात करते हैं फास्फोरस की, किसकी, फास्फोरस की, फोरस की, तो एक लीटर दूध से, एक लीटर दूध से, लीटर दूध से हमको कितना प्राप्त हो जाएगा, जीरो पॉइंट नाइन पॉइंट है nine zero seven gram phosphorus एक लीटर दूध से हमें प्राप्त हो जाता है। मैंने बताया यहाँ पे आपको आयरन की मात्रा यहाँ बहुत कम यानी कि ना के बराबर प्राप्त होती है। तो लोहा अगर हम लोग देखते हैं एक लीटर में तो ये सिर्फ हमको zero point zero zero two gram प्राप्त होता है, ठीक है। और वहीं पे अगर हम सोडियम की बात करते हैं तो सोडियम हमको एक लीटर दूध में, सोडियम जो है एक लीटर दूध में four point sorry zero point four nine seven gram प्राप्त होता है, यानी कि एक लीटर दूध को हम लेते हैं तो हमको ये प्राप्त होता है। विटामिन सी की इसमें शायद, हाँ, विटामिन सी की इसमें विटामिन सी और डी की कमी होती है। अगर हम लोग यहाँ पे विटामिन की बात कर लेते हैं, किसकी विटामिन की बात करते हैं दूध में, तो दूध में विटामिन यानी कि विटामिन इसमें सभी विटामिन अच्छी मात्रा में पाई जाती है, ठीक।
और खनिज लवण में अगर देखें, तांबा की मात्रा दूध में बहुत अच्छी मात्रा में पाई जाती है, ठीक है, सॉरी तांबा की मात्रा थोड़ा कम होती है, ठीक है, यानी कि तांबा की मात्रा जो है दूध में होती है परंतु बहुत कम मात्रा में होती है तांबा, ठीक। और वहीं पे अगर विटामिन की बात कर लें, सभी विटामिन इसमें पर्याप्त मात्रा में पाई जाती है, लेकिन लेकिन विटामिन सी विटामिन सी एवं आपका विटामिन डी, ठीक है, इसकी ये जो है इसकी कम मात्रा ही ही इसमें पाई जाती है, इसकी मात्रा बहुत कम होती है। ए बी भी पर्याप्त मात्रा में होती है, ठीक है, सी और डी जो है ये नहीं होता है, ये याद रखिएगा। शिशुओं को देखिए मछली का तेल और संतरे का रस देना चाहिए, क्यों? क्योंकि जिससे विटामिन डी और सी भी मिलती रहे, ठीक। कहने का मतलब दूध के साथ बच्चों को कुछ मात्रा में शिशुओं को मछली का तेल, जिससे विटामिन डी और संतरे का रस देने से विटामिन सी की प्राप्ति हो जाएगी। इसका विटामिन सी और विटामिन डी का अभाव पाया जाता है दूध में, ठीक। तो ये ज़रूर इतना आपको समझ में आ गया होगा बेटा, क्योंकि मैंने आप लोग को समझाने की पूरी कोशिश की है। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर चैनल पे आप नए हैं तो अगली वीडियो में इसी चैप्टर के दूसरे पार्ट में हम फिर से मिलते हैं। तब तक के लिए बाय बाय।